यहाँ हम जोड़ के कुछ सवाल हल करेंगे ताकि अच्छा अभ्यास हो जाए और हम जोड़ के लिए तैयार हो जाएँ। मैं यह भी दिखाना चाहता हूँ कि अब हमारे पास वे सभी उपाय हैं जिनसे हम किसी भी तरह के जोड़ के, यानी किसी भी तरह के जोड़ के सवाल हल कर सकते हैं। तो चलो हम पहले एक अंक वाले कुछ सवाल करते हैं, लेकिन ये सवाल भी थोड़ी सी परेशानी पैदा करते हैं। आइए हम बिल्कुल सरल सवाल से शुरू करते हैं। मैं कहता हूँ, दो जमा चार। खैर, इसे तो हम जानते ही हैं। मुझे नहीं लगता कि यहाँ हमें संख्या रेखा खींचने की ज़रूरत पड़ेगी, पर यदि आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। दो जमा चार बराबर छः। नौ जमा तीन कितने होते हैं? हमने पहले देखा है कि नौ जमा एक बराबर दस है। इसमें एक और जोड़े तो ग्यारह, तीन जोड़े तो यह बारह होता है। यहाँ जो भी हो रहा है उसे देखना अच्छा है, परंतु इसे तेज़ी से करने के बारे में भी सोचना चाहिए। कम से कम यह याद करने के लिए कि एक अंक वाले जोड़ कैसे करते हैं। चलो हम एक कठिन सवाल लेते हैं। छह जमा सात, यह थोड़ा मुश्किल लगता है, याद करने में मुश्किल होती है, पर छह जमा सात बराबर तेरह। विश्वास नहीं हो तो आप संख्या रेखा और नींबू या संतरे बना सकते हैं। छह जमा सात बराबर है तेरह। आठ जमा छह या छह जमा आठ बराबर चौदह ही होते हैं। यानी यहाँ भी वही है जो सात और सात जोड़ने पर होता है चौदह। हमने आठ से एक अलग किया है, लेकिन हमारे पास छह से एक अधिक था। यानी हमने आठ में से एक निकालकर उसे छह में मिलाया, इसलिए हमें वही जवाब मिला। अगर यह आपको उलझाता है तो इसकी तरफ़ बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। ऐसे ही कुछ और सवाल। इसी तरह आठ जमा आठ बराबर हुआ सोलह। भविष्य में ऐसे सवाल आप बड़ी तेज़ी से हल कर पाएँगे। पाँच जमा छह, इसका जवाब तो ग्यारह है। कुछ और सवाल जल्दी जल्दी हल करते हैं। मैं कहता हूँ कि सात और नौ का जोड़ सोलह होने वाला है। यदि आपको मुझ पर विश्वास नहीं हो तो आप संख्या रेखा खींच सकते हैं। यह भी वही है जो आठ और आठ जोड़ने पर होता है सोलह और नौ जमा नौ बराबर अट्ठारह और नौ जमा आठ बराबर सत्रह। यह तो अभी शुरुआत है, हमने एक अंक वाले सभी संभावित जोड़ों को हल नहीं किया, लेकिन ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो थोड़ा परेशान करते हैं। इन्हें करने के बाद आइए कुछ बड़े अंकों की संख्या वाले सवाल हल करते हैं, जो हमने पिछले वीडियो में देखा था। चलिए छोड़िए, उनमें से एक दो प्रश्न हल करते हैं। तो हम 22 जमा तीन हल करते हैं। 22 जमा तीन, हम इकाई के स्थान पर जाते हैं। दो जमा तीन बराबर पाँच, हमें कुछ भी हासिल नहीं ले जाना है और यहाँ दहाई के स्थान पर मात्र दो है और हम उस दो को लेते हैं, दो में कुछ नहीं जोड़ना है। ये दो दहाइयाँ हैं, इसलिए हम उसे यहाँ नीचे रखते हैं। इस तरह हमें 25 उत्तर मिलता है, दो दहाइयाँ और पाँच इकाइयाँ। भाई आप अपने गुल्लक के पैसे गिनकर भी ये जोड़ बड़ी आसानी से सीख सकते हैं।
ठीक है, एक और प्रश्न हल करते हैं। तो अड़तीस अड़तीस जमा अड़तीस जमा सत्रह, अड़तीस जमा सत्रह कितने होते हैं? पहले हम केवल इकाई के स्थान को देखते हैं। हम पहले भी कर चुके हैं। चलिए आइए यहाँ लिखते हैं। तो आठ जमा सात, आठ जमा छह से एक ज़्यादा होगा। यहाँ आठ जमा छह बराबर है चौदह, तो आठ जमा सात इससे एक ज़्यादा होगा, यानी कि यह पंद्रह होगा। इसलिए इस सवाल में हम पाँच यहाँ इकाई के स्थान पर लिखते हैं। मैं इसे दूसरे रंग में लिखता हूँ। इस तरह पंद्रह में से पाँच को हम यहाँ नीचे इकाई के स्थान पर लिखते हैं और एक हासिल आगे ले जाते हैं क्योंकि यह एक दहाई है। यहाँ एक दस है, यहाँ पंद्रह दस जमा पाँच के बराबर है। इसलिए इस एक का मतलब एक दस या एक दहाई है, इसलिए हम इसे वहाँ दहाई के स्थान पर रखते हैं। हमारे पास एक जमा तीन बराबर चार और जमा एक बराबर पाँच है, तो हमें उत्तर मिला पचपन। एक जमा तीन जमा एक बराबर है पाँच, अड़तीस जमा सत्रह बराबर है पचपन, या पाँच दहाइयाँ और पाँच इकाइयाँ, यह वही है जैसे पचपन। चलो हम कुछ और सवाल हल करते हैं। आप देख रहे हैं कि हमारे पास किसी भी सवाल को हल करने के कई उपाय हैं। मान लो कि हमारे पास सैंतालीस हैं। इसका रंग बदलते हैं ताकि रोचकता बनी रहे। सैंतालीस जमा नौ, हम इकाई के स्थान को देखते हैं। सात जमा नौ, हम पहले भी इस सवाल को हल कर चुके हैं। सात जमा नौ बराबर सोलह। आप छह को इकाई के स्थान पर लिखें और एक हासिल ले जाएँ। अब ये दहाई के स्थान पर है, इसलिए एक दहाई जमा चार दहाइयां बराबर पाँच दहाइयां, यानी पाँच दहाइयां और छह इकाइयां, यह तो छप्पन हुआ। चलो अब थोड़ा कठिन सवाल करते हैं। मैं इसे यहाँ नीचे लिखता हूँ ताकि हमें थोड़ी जगह मिले। थोड़ी जगह हमेशा जरूरी होती है। ठीक है, तो हम कुछ कठिन सवाल करते हैं। निन्यानवे जमा अट्ठासी, यह कठिन है। अब इस सवाल को टुकड़ों में देखें तो आपको पता चलेगा कि यह कैसे होता है। तो नौ जमा आठ कितने होते हैं? हम इसे ऊपर कर चुके हैं। हम पहले से जानते हैं कि नौ जमा आठ बराबर सत्रह। इसे याद रखना आसान है। नौ जमा आठ बराबर सत्रह। इस तरह नौ जमा आठ बराबर है सत्रह। एक हासिल ले जाते हैं। इसके बाद हमारे पास एक जमा नौ बराबर दस है। दस जमा आठ बराबर है अट्ठारह। ये दिलचस्प है। तो यहाँ नीचे हमें अठारह लिखना है। एक जमा नौ जमा आठ बराबर अठारह, ठीक है? एक जमा नौ जमा आठ बराबर अठारह। हमने वहाँ नीचे आठ लिखा और हम एक हासिल ले जाते हैं और हम एक को सैकड़ा के स्थान पर ले जाते हैं। यहाँ इकाई का स्थान था, यहाँ दहाई का स्थान है और अब हम सैकड़ा के स्थान पर हैं।
सैकड़ा के स्थान पर तो कुछ नहीं है, इसलिए आप 18 को ठीक ऐसे ही नीचे लिख सकते हैं। तो निन्यानवे जमा अट्ठासी बराबर एक सौ सत्तासी। आप देख सकते हैं कि इन सब का पैटर्न एक सा है। हम इसी तरह से 10 अंकों वाली दो संख्याओं को जोड़ सकते हैं। बस जोड़ के हासिल आगे ले जाने में सावधानी बरतनी होगी। तो देखते हैं 700, इसे अलग रंग से लिखते हैं। अच्छा चलो पहले तीन अंकों की किसी संख्या को हल करते हैं। यह छोटी है तो आइए हम चार अंकों की एक संख्या लेते हैं। तो चार हजार तीन सौ तीन सौ अड़सठ में हम पाँच सौ पाँच सौ बहत्तर जोड़ते हैं। देखें यहाँ क्या होता है। आठ जमा दो, मैं इसे यहाँ नीचे लिखता हूँ। आठ जमा दो, हम जानते हैं कि यह दस होता है। यदि जरूरत है तो इसके लिए आप संख्या रेखा बना सकते हैं। आठ जमा दो बराबर है दस। शून्य को इकाई के स्थान पर रखें और एक हासिल ले जाएँ। अब हम दहाई के स्थान पर हैं। असल में यह एक दहाई है, यह छह दहाइयां हैं, यह सात दहाइयां हैं। तो एक दहाई जमा छह दहाई बराबर सात दहाई, सात दहाई जमा सात दहाई बराबर चौदह। तो ठीक है, यहाँ चौदह आता है। एक जमा छह जमा सात बराबर एक जमा छह सात है और सात जमा सात है चौदह। तो ठीक यहाँ चौदह आता है। एक को हासिल के लिए आगे ले जाएँ। अब हमारे पास है, मैं इसे गुलाबी रंग में लिखता हूं। हमारे पास है एक जमा तीन। अब हम सैकड़ा के स्थान पर हैं, जमा पांच, एक जमा तीन जमा पांच, एक जमा तीन बराबर चार, जमा पांच बराबर नौ, चार जमा पांच बराबर नौ। कुछ भी हासिल नहीं ले जाना है। हमारे पास केवल इकाई के स्थान पर कुछ था। मोटे रूप में हम कह सकते हैं कि नौ केवल नौ इकाइयां हैं, दहाइयां नहीं हैं। अब हम हजार के स्थान पर पहुंचते हैं। हजार के स्थान पर मौजूद अंक में कुछ नहीं जोड़ना है, इसलिए आपको केवल यह चार हजार लेना है। यह चार हजार इसलिए है क्योंकि यह बाईं ओर का चौथा अंक है। तो यह चार हजार जोड़ने के लिए हमारे पास कोई और हजार नहीं है, इसलिए हम इसे सीधे नीचे ले आते हैं। इस तरह चार हजार तीन सौ अड़सठ जमा पाँच सौ बहत्तर बराबर है चार हजार। पढ़ने में इसे आसान बनाने के लिए हम यहाँ एक कॉमा लगाते हैं, चार हजार नौ सौ चालीस।